नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएंगे बिना मावा बिना चाशनी सिर्फ तीन चीज़ों से पर्फेक्ट बर्फी। नारियल के दो लेयर वाली बर्फी आज हम इस वीडियो में बनाएंगे। दोस्तों, nariyal ki barfi बनाने के लिए इस तरह से आपको चाहिए आधा लीटर दूध। आप फुल क्रीम लें तो बेटर रहेगा। आप गाय का दूध भी ले सकते हैं या भैंस का दूध भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने आधा लीटर दूध लिया है फुल क्रीम। दोस्तों, दूध डालने से पहले कढ़ाई में आप थोड़ा सा पानी डाल लीजिए ताकि आपका जो दूध है जब हम इसको पकाएंगे तो ये साइडों में नहीं लगेगा। इस तरह से थोड़ा सा पानी डाल लेना है आपने कढ़ाई में और फिर दूध डाल लेना है और गैस को हाई फ्लेम पर रखें और इसको उबाल दे लें। शुरू में आप गैस की हाई फ्लेम रखें। जब आपका दूध उबाल आ जाए यानी ये थोड़ा सा गाढ़ा सा होने लगे तब आप गैस को सिम कर दें। इस तरीके से दोस्तों आपने इसको उबाल देना है। इसको चलाते रहें। जब उबाल आ जाए आपके दूध का तो इसको चलाते रहें ताकि ये थल्ले में ना चिपके। अब जैसे कि दोस्तों आप देख रहे हैं इसमें अच्छा खासा उबाल आ गया है। इसमें डाल लेते हैं अब चीनी। चीनी मैंने ली है यहाँ पर 50 ग्राम, या फिर आप अपने हिसाब से भी ले सकते हैं। चीनी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन इतने दूध में यानी आधा लीटर दूध में 50 ग्राम चीनी बहुत है। ये ना तो ज़्यादा रहेगी और ना ही ये कम रहेगी। तो इस तरह से दोस्तों आपने चीनी को इसमें मिला लेना है अच्छे से। दूध को आप चलाते रहें। इसको दोस्तों आपने तब तक चलाना है जब तक कि ये गाढ़ा सा ना हो जाए। अब दोस्तों इसमें डाल लेते हैं फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल लें, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं, या फिर और कोई एसेंस भी इसमें डाल सकते हैं, रोज़ वाटर डाल सकते हैं या कोई और डालना चाहते हैं वो भी आप डाल सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों देखिए मेरा दूध गाढ़ा सा हो गया है। अब इसमें डालेंगे एक कप नारियल का बुरादा। आप चाहे तो अगर आपके पास नारियल का बुरादा नहीं है मार्केट से लिया हुआ, तो आप घर में जैसे सूखे नारियल पड़े होते हैं उनका ऊपर का छिलका हटाकर उसको भी कद्दूकस करके ले सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आपने इसको चलाते रहना है, अच्छी तरह से मिक्स करके चलाते रहें। आप दोस्तों यहाँ पर दूध की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। यदि आप इसमें ज़्यादा दूध लेंगे यानी एक लीटर दूध लेते हैं तो आपकी बर्फ़ी बहुत ही बढ़िया बनेगी और ऐसे भी अच्छी बनेगी। इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया रहता है। जैसे कि आधा लीटर आप दूध लेंगे और इसमें आप एक कप नारियल का बुरादा डालेंगे तो ये बहुत बढ़िया रहेगा। आप चाहें तो कम ज़्यादा कर सकते हैं दोनों चीज़ों को। अब दोस्तों इसको चलाते रहना है जब तक कि ये गाढ़ा सा डो ना बन जाए। इसको बस हिलाना नहीं छोड़ना है क्योंकि ये थल्ले में चिपक सकता है अगर आप इसको छोड़ेंगे हिलाना। तो अब देखिए दोस्तों इतना गाढ़ा सा मेरा ये हो गया है। अब इसमें दो चम्मच के करीब देसी घी डाल लेते हैं। देसी घी से आपकी बर्फी बहुत ही बढ़िया बनेगी।
एक तो इसमें कलर अच्छा आएगा और दूसरा इसकी थिकनेस बहुत ही बढ़िया रहेगी। तो इस तरीके से इसको हिलाते रहें और जब तक कि ये इस फॉर्म में ना आ जाए आपने इसको चलाते रहना है। सिम गैस आप करके रखें, हाई फ्लेम ना करें। तो इस तरीके से आपने इसका सारा मॉइस्चर सुखा लेना है, यानी सारा दूध आपने इसका ख़त्म कर लेना है इस तरह से हिला हिला कर। गैस आप सिम रखें। अब दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं मेरा ये डो तैयार है, ये देखिए। अब जैसे कि हम इस बर्फ़ी को डबल लेयर में बनाएंगे, तो डबल लेयर बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें से हाफ अलग कर देते हैं, यानी आधा आधा आप कर लें, आधा डो आप बाहर निकाल लें किसी और बर्तन में। तो ये मैंने निकाल लिया है आधा डो। अब इस बचे हुए आधे डो में आप कलर मिला लें। कलर आप अपनी चॉइस का ले सकते हैं। मैंने यहाँ लिया है पिंक कलर, बस चुटकी भर आपने कलर डालना है, इसी से बहुत ही बढ़िया हो जाएगी आपकी बर्फी। इसमें कलर अच्छे से चढ़ जाएगा। ज़्यादा कलर का आपने यूज़ नहीं करना है, बस थोड़ा सा चुटकी भर कलर बहुत है। अब देखिए दोस्तों इसको थोड़ा सा पका लेते हैं। इसको तब तक हिलाते रहें जब तक ये कलर अच्छे से इसमें चढ़ ना जाए। तो ये लीजिए दोस्तों, इसमें कलर भी अच्छे से सेट हो गया है। अब इसको जमा लेते हैं। एक लेते हैं बर्तन, उसमें आप नीचे लगा लें बटर पेपर इस तरीके से, और इसको घी से ग्रीस कर लेते हैं ताकि बर्फ़ी अच्छे से निकल जाए। तो इस तरीके से पहले आप जो पिंक कलर का हमने डो तैयार किया है वो इस तरह से इसमें डाल लें और इसको फैला लें, और अब जो वाइट कलर का था वो इसके ऊपर डाल लें और इसको अच्छे से सेट कर लें। स्पैचुला की सहायता से सेट कर सकते हैं या फिर कटोरी से भी सेट कर सकते हैं इसको। और इसको गार्निश करने के लिए दोस्तों जैसे कि देख रहे हैं आप सेट हो चुकी है अच्छे से। इसको थोड़ा सा गार्निश कर लेते हैं। गार्निश करने के लिए आप पिस्ता यूज कर सकते हैं, बादाम यूज कर सकते हैं, आप जो भी गार्निशिंग के लिए यूज़ करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने लिया है पिस्ता और इसके ऊपर मैं लगा देती हूँ और इसको दोस्तों दो घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देते हैं। आपको फ्रिज में रखने की भी ज़रूरत नहीं है इस बर्फ़ी को, ये बाहर ही अच्छे से सेट हो जाएगी। और दोस्तों चाहे तो आप फ्रिज में भी रख सकते हैं। फ्रिज में रखकर आप आधे घंटे के बाद इसको काट सकते हैं। तो ये लीजिए दोस्तों, दो घंटे के बाद मैं आपको ये बर्फ़ी दिखा रही हूँ। ये पूरी अच्छे से सेट हो चुकी है। अब इसका जो बटर पेपर था वो निकाल लेते हैं। इसको उल्टा करके निकाल लेते हैं और बटर पेपर इसका निकाल लेते हैं। इसको सीधा करके इसके पीसेस काट लीजिए अपने मन चाहे आकार में। आप चाहे तो डायमंड शेप में काट सकते हैं या फिर आप चौकोर शेप में भी इसको काट सकते हैं। तो ये लीजिए दोस्तों, मेरी बर्फ़ी रेडी है। ये काट कर बहुत ही अच्छे से सेट हो चुकी है, आप देख रहे हैं, और लेयर भी बहुत ही बढ़िया आई है।
आप इस बर्फ़ी को ज़्यादा मात्रा में भी बना सकते हैं या फिर इसकी लेयर और मोटी भी कर सकते हैं, वो आप अपने हिसाब से देख लीजिए जितना आपने करना है। तो ये लीजिए दोस्तों, बहुत ही अच्छे से सेट हो चुकी है। मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ, बहुत ही बढ़िया तरीके से बनी है बर्फ़ी। ये देखिए दोस्तों, अच्छे से सेट हो चुकी है बर्फ़ी। तो दोस्तों आप भी इस तरीके से अपने घर में बना सकते हैं nariyal ki barfi. बनाने में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसको बनाने में मुझे 10 मिनट लगे हैं। अगर आप ज़्यादा मात्रा में बनाएंगे इसको तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग जाएगा। इसमें ज़्यादा दूध लेंगे तो मावे का टेस्ट ज़्यादा आएगा, वो और भी बढ़िया लगेगी आपको बर्फ़ी। तो इस तरीके से दोस्तों आप दिवाली पे बनाइए या किसी और त्यौहार पर आप बना सकते हैं बर्फ़ी। जैसा कि दिवाली आने वाली है तो आप इस दिवाली ये मिठाई ज़रूर बनाएं। तो दोस्तों आप मुझे कमेंट करके ये ज़रूर बताएं कि आप इस बर्फ़ी को कब बना रहे हैं और कैसी आपकी बनी है। तो दोस्तों ऐसी ऐसी रेसिपी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।